आईसीएआई ने इनडायरेक्टली तौर पे एक छोटा सा hint दिए है सीए न्यू कोर्स के रिगार्डिंग में आज के डेट में। जो भी स्टूडेंट इस hint को समझ लेंगे तो बहुत अच्छा बात है, नहीं समझेंगे तो आगे चल के उनको प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। कुछ स्टूडेंट तो मुझे डेली बोलते हैं कि सीए न्यू कोर्स के बारे में अपडेट करने के लिए। मैं समझ सकता हूँ आपके सिचुएशन को, या तो ऑफिशियल या कोई इंटरनल न्यूज़ मुझे पता नहीं चलेगा तो मैं कैसे अपडेट करूँगा। वैसे जो भी न्यूज़ आता है मैं आपको कोशिश करता हूँ सबसे पहले इन्फॉर्म कर दूँ। आप लोगों का जो भी कमेंट आता है कमेंट बॉक्स में मैं सारे कमेंट को पढ़ता हूँ। एक स्टूडेंट का कमेंट था, उस पर लाइक भी था उस कमेंट पे कि डेली उठता हूँ और पूरे दिन वेट करता रहता हूँ न्यू कोर्स का अपडेट का, फिर रात में सो जाते। ऐसा ही सिचुएशन अभी लाइफ में चल रहा है। जो भी स्टूडेंट टाइम बर्बाद कर रहे हैं अपना, प्लीज़ अपना टाइम बर्बाद ना करें। मैं अभी ऐसे सिचुएशन पे हूँ, वीडियो बनाऊँ तो प्रॉब्लम, किसी स्टूडेंट को वीडियो ना बनाऊँ तो भी प्रॉब्लम, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट मुझे समझते भी है, इसीलिए जैसे ही कोई भी अपडेट आता है मेरा कोशिश रहता है सबसे पहले मैं आपको प्रोवाइड करूं। अब बात कर लेते हैं न्यू कोर्स के रिलेटेड अपडेट पे। अपडेट बताने से पहले मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूं अब तक क्या हुआ है। जैसे कि आप लोगों को पता है 18 और 19 जनवरी को काउंसिल का मीटिंग था न्यू कोर्स के रिगार्डिंग में। फिर 19 जनवरी को अपडेट आया कि फाइनल डिसीजन लिया जाएगा 7 फरवरी 2023 को। एक स्टूडेंट काउंसिल मेंबर से पूछते हैं कि सर प्लीज़ बता दीजिए नवंबर 23 से न्यू कोर्स एप्लीकेबल होगा या नहीं होगा। तो सर का जवाब था कि अभी इस सिचुएशन पे कोई नहीं आपको बता सकता है कि नवंबर 23 से इंप्लीमेंट होगा या नहीं होगा न्यू कोर्स। ये मैटर सिर्फ आईसीएआई के हाथ में नहीं है, गवर्नमेंट भी इन्वॉल्व है इस मैटर में, इसलिए बोले हैं वेट करने को 7 फरवरी 2023 तक फाइनल डिसीजन आएगा उस दिन। अब बात कर लेते हैं आईसीएआई एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट क्या hint दिए है अपने स्टडी मैट में। इसको देखने के लिए आईसीएआई के ऑफिशियल वेबसाइट पे आना, स्टूडेंट वाला सेक्शन पे क्लिक करना, इसके बाद बीओएस नॉलेज पोर्टल वाले वेबसाइट पे चले जाना है। जैसे ही बीओएस नॉलेज पोर्टल वाले वेबसाइट पे आओगे स्टडी मटेरियल पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे उसके बाद इंटरमीडिएट पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे है, नीचे जब आओगे तो पेपर नंबर 4 टैक्सेशन 4B यहाँ पे बताया गया supplementary study paper section B indirect tax relevant for May 23 and November 23 examination. देखो ये सिर्फ सप्लीमेंट्री पेपर के बारे में अपडेट है सीए इंटरमीडिएट का। इस hint से ये कंफर्म नहीं होता कि करंट कोर्स में ही नवंबर 23 का एग्जाम होगा, बट ये hint काफ़ी है पढ़ाई करने के लिए करंट कोर्स में। जो भी स्टूडेंट टाइम बर्बाद कर रहे हैं, चाहे फाउंडेशन, इंटरमीडिएट, फाइनल का स्टूडेंट, प्लीज़ करंट कोर्स में ही पढ़ाई करें नवंबर 23 का। और जो लोग का डिसीजन का वेट ही करना है तो 7 फरवरी को डिसीजन आ जाएगा, फाइनल डिसीजन काउंसिल मेंबर का। जैसे कि आप लोगों को पता है कि सीए इंटरमीडिएट नवंबर 23 का रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट 1 मार्च 2023 है और काउंसिल मेंबर का फाइनल डिसीजन 7 फरवरी 2023 को आने वाला है। अगर 15 से 20 फरवरी तक भी ANNOUNCEMENT आ जाएगा तो नवंबर 23 से हो सकता है एप्लीकेबल न्यू कोर्स। बाकी अभी कोई भी कंफर्म नहीं बता सकता कि न्यू कोर्स कब से एप्लीकेबल होने वाला है, because कि ये अभी सिर्फ आईसीएआई के हाथ में नहीं है, गवर्नमेंट भी इस मैटर में इन्वॉल्व है। जिस भी स्टूडेंट को वेट करना है 7 फरवरी 2023 तक फाइनल डिसीजन न्यू कोर्स के रिगार्डिंग में आ जाएगा। इसके बाद भी टाइम रहेगा 1 मार्च तक कि न्यू कोर्स एप्लीकेबल करने का, उससे 5-10 दिन पहले भी ऐसे ANNOUNCEMENT ला करके एप्लीकेबल कर सकता है।
आगे भी न्यू कोर्स के रिगार्डिंग में कोई भी अपडेट आएगा ये चैनल आपको सबसे पहले प्रोवाइड कर देगा, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल NOTIFICATION बेल दबा दीजिए। कोई भी स्टूडेंट जो नवंबर 23 में एग्जाम दे रहे हैं, प्लीज आप लोग करंट कोर्स में पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए।